बांग्लादेश में छात्रों की पसंद के मोहम्मद यूनुस की अगुवाई में अंतरिम सरकार बन चुकी है। ये छात्रों का ही आंदोलन था जिसके बाद हालात ऐसे हो गए कि शेख़ हसीना को देश छोड़कर भागना पड़ा। कहा जाता है कि बांग्लादेश के छात्र राजनीति को लेकर काफी सक्रिय होते हैं, मगर बांग्लादेश में कुछ छात्र भारत के भी होते हैं जो वहां पढ़ाई करने जाते हैं। बांग्लादेश में हालात बिगड़ने के दौरान ये छात्र भारत आए और अब हालात सामान्य होने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं ताकि वहां जाकर अपनी पढ़ाई पूरी कर सके। आपको बता दें कि इंडिया से हर साल बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स पढ़ाई के लिए विदेश जाते हैं। इस काम के लिए भारतीय पड़ोसी देश बांग्लादेश को भी चुनते हैं। ऐसे में अगर आपके मन में ये सवाल उठ रहा है कि इंडिया में बांग्लादेश से कई बेहतर सुविधाएं हैं, तो भारतीय किस चीज की पढ़ाई करने और क्यों पड़ोसी देश का रुख करते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ से अधिकतर छात्र एमबीबीएस की पढ़ाई के लिए बांग्लादेश जाते हैं। हर साल हजारों की संख्या में इंडियन स्टूडेंट्स मेडिकल की पढ़ाई के लिए बांग्लादेश जाते हैं। वजह तो बहुत है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले स्टूडेंट्स की एक अनुमानित संख्या जान लेते हैं जो हर साल एमबीबीएस के लिए इंडिया छोड़ बांग्लादेश का रुख करते हैं। साल 2022 की बात करें तो इंडियन गवर्नमेंट द्वारा दिए गए डेटा के मुताबिक 9308 कैंडिडेट्स इंडिया से बांग्लादेश गए। इनमें से 922 ने फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन में भी हिस्सा लिया, यानी ये विदेश से पढ़कर इंडिया में ही प्रैक्टिस करना चाहते थे। मोटी तौर पर कहें तो हर साल 10,000 के करीब इंडियन स्टूडेंट्स एमबीबीएस के लिए पड़ोसी देश जाते हैं। सूत्रों के मुताबिक बांग्लादेश में पढ़ाई करने का भारतीय छात्रों के लिए सबसे बड़ा फायदा पढ़ाई में लगने वाले खर्च हैं। बांग्लादेश के चुनाव के पीछे एक नहीं कई सारे कारण हैं जिनकी मोटी जानकारी हम आपको यहाँ दे रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश और इंडिया के बीच दूरी बहुत कम है। दूसरी विदेशी धरती के मुकाबले यहाँ आना जाना कम खर्चे में हो जाता है। प्लेन से कोलकाता से ढाका 5000 के करीब, रोड से 1500 के करीब और ट्रेन से 1200 में पहुंचा जा सकता है। इसलिए कैंडिडेट्स को विदेश में पढ़ने के बावजूद देश से कनेक्ट रहना आसान हो जाता है। यहाँ और वहाँ के कल्चर में बहुत फर्क नहीं है और अगर आपको थोड़ी बहुत बंगाली आती है तो ये और भी बढ़िया हो जाता है। यहाँ अधिकतम लोग मुस्लिम होते हैं। इंडिया के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की तुलना में यहाँ एमबीबीएस की पढ़ाई का खर्च काफी कम है। यहाँ मेडिकल की बैचलर्स डिग्री पाँच साल की है और एक साल का इंटर्नशिप पीरियड है। पूरा कोर्स जिसमें रहने का खर्च से लेकर पढ़ाई 30 से 40 लाख तक में हो जाता है। कम खर्च के अलावा अगर हम अन्य फायदे की बांग्लादेश में बात करें तो पश्चिमी देशों में से कुछ चुनिंदा देशों को छोड़कर भारत से बाहर मेडिकल पढ़ाई कर देश लौटने वाले भारतीय छात्रों को foreign medical graduate examination pass करना होता है। इस परीक्षा में पास करने वालों में से बांग्लादेश में पढ़े भारतीय छात्रों का प्रतिशत बहुत अधिक होता है।
इंडिया के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की तुलना में यहाँ एमबीबीएस की पढ़ाई का खर्च काफी कम है। यहाँ मेडिकल की बैचलर्स डिग्री पाँच साल की है और एक साल का इंटर्नशिप पीरियड है। पूरा कोर्स जिसमें रहने का खर्च से लेकर पढ़ाई 30 से 40 लाख तक में हो जाता है। इंडिया में सीटें कम है तो कई बार जिन कैंडिडेट्स को यहाँ एडमिशन नहीं मिलता वे पड़ोसी देश में एमबीबीएस करने का फैसला लेते हैं। यहाँ एडमिशन के लिए पात्रता पीसीबी विषयों के साथ कम से कम 50 परसेंट अंकों से बारहवीं पास और नीट क्वालिफाई होना चाहिए। नीट पास करने के बाद लगभग सभी विदेशी देशों में कैंडिडेट्स को एमबीबीएस में एडमिशन मिल जाता है। यहाँ पढ़ाई का माध्यम इंग्लिश है, इसलिए भी इंडियन कैंडिडेट्स को आराम रहता है।